एजुकेशन से रिलेटेट वीडियो और गॉर्मेंट इसकीम से रिलेटेट वीडियो देखने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन यहाँ पर मिलते रहें नमस्कार दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आपका एक बाद फिर मेरे यूटूब चैनल पर दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि सार्थी परिवयन पोटल के मात्यम से आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस या अपना लर्निंग लाइसेंस ऑनलाइन ही बना सकते हैं ऑन किस तरह आप सार्थी परिवयन में लर्निंग लाइसेंस के लिए उनलाइन एपलाई कर सकते हैं उस पर मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है और उसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है बहां से जाकर देख सकते हैं उसका लिंक आपको आई विडियो बनाया दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सार्थी परिवयन पोडल पर एक ऐसी समस्य का जिसके वारे में बहुत सारी लोगों ने मुझसे कमेंट करकर भी पूछा और ऐसे मेरे बहुत सारे क्योस्क भाई हैं जो यह जानना चाहते हैं कि अगर आप ऑनलाइन टेस्ट में फेलो पर आप इसका टेस्ट दे सकते हैं और किस तरह से इसकी फीस का बुकतान आप उनलाइन सार्थी पर इवेंट पोड़ल की माध्यम से कर जकते हैं तो चलिए वीडियो को सुरू अटते हैं चलते हैं लैप्तॉप की स्क्रीन पर तो सबसे पहले आपको इसके पोड़ल पर य तो पोड़ल पर आने के बाद यहां पर आपको लर्न व्यादर सेंस पर आपूर लर्ण सेहलन से अपने वीडियो बनाया हुए है पूरा step by step detail में आप देखना चाहते हैं तो वीडियो अबर जरूर देखें उसका link में description में डाल दिया है महां से आप देख सकते हैं हम बात कर रहा है retest की तो retest के लिए आप तहुरा स्कॉल करके नीचे आएंगे दिखिए यहाँ पर fee payments लिखा हुआ पूरे instructions यहाँ पर दिये हुए है repayment करने के लिए retest payment करने के लिए आपको देखिए आपको देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको retest के लिए जितनी fees पे करना है वो यहाँ पर दिखा देगा और जितनी आपने alert के लिए fees पे की हुए है वो भी उपर यहाँ पर दिखा रहा है तो 424 रुपीज यहाँ पर alert की fees थी और 81 रुपीज आपको यहाँ पर retest के लिए fees पे करनी होगी तो अगर आप यहाँ पर online test में fail हो चुके हैं तो retest की fees पे करके आप बापस से test इसका दे सकते हैं और उसक दरा से आप payment कर सकते हैं debit card networking या किसी अन्य माध्यम से पेमिंट कर सकते हैं तो यहाँ पर हमारा payment की माध्यम से किया हुआ है payment करने के बाद थोड़ा सा वेट करेंगे वेट करने के बाद यहाँ आपको यहाँ पर लया गया acknowledgement page पर अब यहाँ पर आप चाहें तो उसका एक print कर रख सकते हैं print receipt पर आप click करेंगे तो यहाँ पर आपका पुराना payment status है वो भी display कर रहा है और जो अभी आपने payment किया हुआ है उसका receipt यहाँ से आप निकाल सकते हैं जो भी receipt आपको निकालना उस पर आप टेक करेंगे capture value यहाँ पर डालेंगे और print receipt पर आप click करेंगे तो अपना पुराना payment यह नया payment जिसका भी आप receipt निकालना चाहते हैं payment receipt निकालने के बाद यहाँ पर हमारा process complete होगया हूं देखेंगे किस तरह से आप इसको login करके दोबारा से test दे सकते हैं तो बापिस यहाँ पर हम home page पर आ चुके हैं और यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर learner license आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको online LL test पर click करना है और आपके पास एक नया password आया हुगा LL application नंबर तो आपका वही पुराना वाला होगा उसके अलावे यहाँ पर date of birth आप डालेंगे और जो नया password अभी आपको जो payment किया उसके बाद रिसीव हुआ होगा वह password यहाँ यहाँ पर डालके आप प्रॉसीड बटन पर click करेंगे तो आप यहाँ पर online test देने के लिए login हो जाएंगे उसके बाद यहाँ पर देखिए यह आपका page open हो चुका है इस पर प्रॉसीड बटन पर click करेंगे click करने के बाद यहाँ पर आपको अपनी language select कर लेनी है किस language में पर start हो जाएगा तो यहाँ पर आपका test start हो चुका है तो यहाँ पर आप 12 से टेस्ट दे सकते हैं टेस्ट दिने से पहले इतना ध्यान रखें कि इसकी तयारी जरूर कर लें अदर्वाइस फिर आप फेल होते हैं तो फिर आपको piece पर करने होगी और फिर आप 12 से टेस्ट द यहाँ पर score हमारा 3 है इसी तरह से हम हार एक question का answer देंगे तो 4, 5, 6 और इसी तरह से 10, 11 और जैसे यहाँ पर आपका score 12 होगा तो आपका test यहाँ पर complete हो जाएगा और अपना learning license आप यहाँ से download कर सकते हैं तो चलिए यहाँ पर हम last question का answer देते हैं answer देने के बाद confirm button पर click तो जो आपका registered mobile number है उस पर आपको एक OTP receive होगा वो OTP number यहाँ से डाल के अपना learning license आप download कर सकते हैं तो यह हमारे learning license यहाँ पर बंकर तयार हो गया है तो आसा कटता हूँ अब आप समझी गया होगी किस तरह अगर आप online test में feel हो जाते हैं तो दोबारा से आप test दे सकते हैं सर्फ इस पाइब सकते हैं तो